आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग nats पोर्टल पर apprentice के लिए अप्लाई करना चाहते हो, कोई भी वैकेंसी अपने स्टेट में या कहीं पे भी कोई भी वैकेंसी को अप्लाई करना चाहते हो तो कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आप लोग एंड तक जरूर देखते रहिएगा, जिनसे कि सभी जानकारी आपको पता लगेंगी कि कैसे आप यहाँ पर apprentice को अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर से एक लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिनसे कि आने वाले जो भी सारी वैकेंसी आते रहते हैं apprentice की और nats पोर्टल से रिलेटेड जो भी डॉट्स क्वेरी होंगी आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो मैं उनके ऊपर आपको ज़रूर से वीडियो बना करके आपकी क्वेरी जो भी है सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। ये जो है आपको nats का न्यू पोर्टल है, nats 2.0 पोर्टल, ये नया पोर्टल है। तो यहीं से आप कोई भी वैकेंसी आपको अप्लाई करना होगा तो यहीं से आप डिप्लोमा और बी बी टेक वाले कैंडिडेट यहाँ से अप्लाई कर पाएंगे। गूगल में सर्च कर लेना है NATS, जैसे लिख करके सर्च करोगे तो ये इसका पुराना वेबसाइट है, इस पर आपको क्लिक नहीं करना है, आपको स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करोगे तो ये वेबसाइट है nats dot education dot in, तो nats dot education dot G O V dot in, इस पर आपको आना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आएगा। तो सबसे पहले अप्लाई करने के लिए आपको स्टूडेंट वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे स्टूडेंट वाले सेक्शन पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन आएगा, एक स्टूडेंट रजिस्टर का और एक स्टूडेंट लॉगिन का। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो पहली बार के लिए आ रहे हैं तो आपको सबसे पहले रजिस्टर करना होगा, और जो आप पहले से रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो आप यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करके आप लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप लोग कोई ऐसे न्यू कैंडिडेट होंगे जिनको अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो कैसे रजिस्ट्रेशन करना है उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। आपको यूट्यूब में सर्च करना है KKSINDIan, उसके बाद आपको हमारा चैनल आ जाएगा। इस पर क्लिक करके आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पर आप स्क्रॉल करोगे तो आपको प्लेलिस्ट का सेक्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको आपको स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर nats पोर्टल का प्लेलिस्ट दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करके इसमें आपको वो वीडियोज़ मिल जाएंगे कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आप पुराने पोर्टल पर लॉगिन किए हो या रजिस्ट्रेशन किए हो तो आपको न्यू पोर्टल पर लॉगिन कैसे करना है उसके लिए ये वीडियो देखना है। और अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन नहीं किए हो पहली बार के लिए तो आपको न्यू पोर्टल पर इस पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये वीडियो देख करके आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कर सकते हैं। तो हम मान के चलते हैं कि आप लोग रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी कर चुके हैं। अब बात करते हैं कैसे इसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए आप लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे लॉगिन पर क्लिक करोगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डाल करके लॉगिन कर लेना है। इन केस अगर आपको कैप्चा यहाँ पर चेंज करना है तो आप रिफ्रेश पर क्लिक करके यहाँ से कैप्चा को चेंज कर सकते हैं। और अगर आपको पासवर्ड नहीं पता तो फॉरवर्ड पासवर्ड पर क्लिक करके आप अपना नया पासवर्ड यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आएगा, जिसमें कि आपको यहाँ पर डैशबोर्ड का सेक्शन होगा, प्रोफाइल का, चेंज रिक्वेस्ट का, एप्लीकेशन मैनेजमेंट का, हेल्प का और लॉगआउट का। उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना, स्क्रॉल करोगे तो इस तरह का आपके पास यहाँ पर डैशबोर्ड होगा, जिसमें कि जो भी यहाँ पर वैकेंसी को आप अप्लाई किए होगे, कितने नंबर ऑफ वैकेंसी को यहाँ पर अप्लाई किया, तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि तीन एडवर्टाइजमेंट को यहाँ पर अप्लाई किया गया, शॉर्ट लिस्ट यहाँ पर जीरो, उसके बाद इंटरव्यू कॉल, तो अगर आप अप्लाई करते हो किसी में शॉर्ट लिस्ट होते हो तो आपको यहाँ पर शो होगा, किसी के द्वारा इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है तो इसमें शो होगा, उसके बाद किसी में आप सेलेक्ट होते हो तो इसमें शो होगा, उसके बाद अगर आप किसी में रिजेक्ट कर दिया जाता है तो इसमें शो होगा। तो आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको जो भी सारी वैकेंसी इनके द्वारा आएगी तो यहाँ पर लिस्ट की जाती है। तो यहाँ से भी आप किसी भी वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप लोग किसी पार्टिकुलर वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पर सर्च करके अप्लाई कर सकते हैं। इनकेस अगर आपको किसी पार्टिकुलर स्टेट में अप्लाई करना है, अपने नज़दीकी स्टेट में या किसी अपने नज़दीकी डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर दिखेगा section apply against yearly requirements. तो यहाँ पर आपको जो भी इंडस्ट्री का नाम है अगर आप सर्च करोगे तो उसके हिसाब से भी आ जाएगा, अगर होगा तो। उससे अच्छा आप लोग क्या कीजिए, यहाँ पर स्टेट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक कीजिए और जो भी स्टेट में आप अप्लाई करना चाहते हैं उस स्टेट को यहाँ से सेलेक्ट कीजिए। और उसके बाद आपको यहाँ पर अगर आप अपने डिस्ट्रिक्ट या अगर आप कोई नियरेस्ट डिस्ट्रिक्ट में करना चाहते हैं तो यहाँ से डिस्ट्रिक्ट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं करना है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर नीचे में सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करोगे तो जो भी जो भी आप स्टेट चूज़ किए हो उस स्टेट में पार्टिकुलर जो वैकेंसी आई होंगी वो आपको यहाँ पर शो होगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें दिल्ली स्टेट मैंने सेलेक्ट किया तो जो भी दिल्ली स्टेट की वैकेंसी होंगी वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। तो जो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, engineers India limited, airport authority of India, RailTel corporation, auto ignition limited. तो यहाँ पर जो भी वैकेंसी आपको दिख रही है आप किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं और एक से ज़्यादा में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो जो आपके लिए सूटेबल हो, जो आपके लिए अच्छा हो, यहाँ से उसको देख सकते हैं। यहाँ पर आप सेकंड करोगे तो आपको फिर से नया और भी ज़्यादा करके देखना है तो यहाँ पर सौ में करके यहाँ पर दस एंट्री है, आप इसमें करके यहाँ पर पच्चीस, पचास, एक सौ यहाँ पर बढ़ा सकते हो। तो जैसे ही मैंने एक सौ किया तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पर निकल कर आ गए, एक सौ पैंसठ टोटल है। तो यहाँ पर आपको देख लेना है कि आप किस में अप्लाई करना चाहते हैं। तो आप यहाँ पर स्क्रॉल करोगे, अगर आपको यहाँ पर एक से ज़्यादा पेज होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ से एक सौ पैंसठ के बीच में है, तो आप यहाँ पर क्लिक करके इसको और भी देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखेगा और भी ज़्यादा करके जो भी, तो जो भी यहाँ पर अगर आपको कोई दिख रहा है तो यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं, वो पार्टिकुलर वहाँ पर आ जाएगा। जैसे आप इसमें लिखोगे रेल, आर ए एल जैसे लिखोगे तो आपको जो रेल की वैकेंसी, रेल टेल की वैकेंसी होगी वो आपको यहाँ पर देख सकते हैं। रेल सर्च करने पर rail Vikas Nigam limited, RailTel corporation of India limited. तो अगर आप इसमें से किसी में अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पर अप्लाई का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करते ही आप इसको यहाँ पर अप्लाई हो जाए। और जो लेटेस्ट वैकेंसी यहाँ पर आई रहती है वो अप्लाई अगेंस्ट एडवर्टाइजमेंट वैकेंसी में आपके सेक्शन में आपको दिखेगा।
तो यहाँ पर जो भी वैकेंसी होगा उसका यहाँ पर पब्लिकेशन डेट और लास्ट डेट यहाँ पर दिया रहता है और यहीं पर अप्लाई का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी वैकेंसी, जैसे कि मैं एक आर I T S का यहाँ पर क्लिक करके दिखाता हूँ। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो बस यहाँ पर जैसे अप्लाई पर क्लिक करोगे तो ये अप्लाई हो जाए। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर अप्लाइड का ऑप्शन दिख रहा है, स्टेटस में अप्लाइड, यहाँ पर नोट अप्लाइड। तो जो अप्लाई करोगे तो यहाँ पर स्टेटस में इस तरीके का अप्लाइड का ऑप्शन ऑप्शन यहाँ पर दिख जाए। अब बात करते हैं कि अगर आप देखना चाहते हैं कि आप कौन कौन से वैकेंसी अप्लाई किए हो तो उसके लिए क्या करना है, आपको ऊपर में यहाँ पर ये थ्री लाइन्स इस पर क्लिक करोगे तो ये ऑप्शन आ जाएगा। इस पर आपको एप्लीकेशन मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने में इस तरह का एप्लीकेशन मैनेजमेंट के अंदर में जो भी वैकेंसी आप अप्लाई किए होंगे वो यहाँ पर आपको दिखेगा। तो ये देख सकते हैं दो वैकेंसी है जिसमें कि यहाँ पर अप्लाइड का ऑप्शन दिख रहा है। तो ये वैकेंसी इस पोर्टल के द्वारा, इस पर्टिकुलर कैंडिडेट के द्वारा अप्लाई किया गया। तो आप भी अपना चेक कर सकते हैं कि आप कौन-कौन से यहाँ पर वैकेंसी को अप्लाई किए हो। और यहाँ पर भी आपको अप्लाइड अगेंस्ट एडवर्टाइजमेंट में यहाँ पर टोटल चार वैकेंसी दिख रही है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आपका इसमें कैसे सिलेक्शन होता है, कैसे आपको पता करना है कि किस तरीके से आपका सिलेक्शन होगा, कौन-कौन में अप्लाई करना चाहिए। तो इसके रिगार्डिंग मैं एक सेपरेट वीडियो अलग से आपको बना दूंगा, तो उस वीडियो को भी मैं अपलोड कर दूंगा जल्दी, तो आप उसको देख सकते हैं, जिसमें कि आपको ये पता चल जाएगा कि आपको इसमें कैसे शॉर्टलिस्ट होता है, कैसे आपका इसमें इंटरव्यू होता है कि नहीं होता, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद किस तरह का, का आपका यहाँ पर शॉर्टलिस्ट का प्रोसेस है, कैसे आपको पता चलेगा। तो सभी के लिए आपको आने वाले वीडियोज़ में देखने के लिए मिलेंगे। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिनसे कि आने वाली जो भी सारी वैकेंसी आती रहती है चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है। और Telegram चैनल या व्हाट्सअप ग्रुप या व्हाट्सअप चैनल से भी ज्वाइन होकर करिएगा। बहुत सारे ऐसे वैकेंसी नोटिस अपडेट जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो आपको हमारे Telegram चैनल या व्हाट्सअप ग्रुप या व्हाट्सअप चैनल में ही मिलती है। तो यहाँ से अगर आप ज्वाइन होगे तो कोई भी अपडेट मिस नहीं करोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। वीडियो को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।